बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्तों को Aab Real Estate में खुश आमदीद। मैं Aab Real Estate का एडमिन मोहम्मद बिलाल मलिक आप लोगों से मुखातिब हूँ। सबसे पहले तो सबका शुक्रिया जो मेरी दूसरी वीडियो आप लोगों ने देखी और बहुत सारे सवाल पूछे। मैं इन सवालों के जो जवाबात हैं वो आपका एक लिस्ट बना लूँगा सवालों की, और उनको जो एक तरह के सवाल हुआ करेंगे उन पे एक अलग से वीडियो बना दिया करूँगा। अभी मैं तीसरी वीडियो बनानी है, इसको भी सुन लीजिए, देख लीजिए, समझ लीजिए। उसके बाद एक मैंने इसके अलावा छोटी वीडियो एक बनानी है जो टाउन के अंदर जाके मैं बनाऊंगा। आपको टाउन के अंदर जाके मैं वीडियो बनाकर और वहाँ पे रोड के ऊपर खड़े होकर, प्लॉट्स के ऊपर खड़े होकर मैं आपको बताऊंगा कि ये प्लॉट है, ये रोड था, इसको इस तरह जांचना है आपने, कितने बाय कितने का प्लॉट है, कितने बाय कितने की रोड है, कॉर्नर प्लॉट कहाँ पे है। ये मैं आपको दो तीन मिनट की वीडियो होगी, ये अलग से वीडियो होगी इसके बाद, जो कि मैं आपको सिर्फ गाइड करने के लिए टाउन में, किसी भी टाउन में चले जाएंगे और जाके हम आपको वहाँ पे गाइड करेंगे। आज मैप के हवाले से तीसरी वीडियो मेरी जो आ रही है वो बाकी तीन कलर्स जो रह गए थे हम उसको जस्ट थोड़ा सा डिफाइन करेंगे, ज़्यादा लंबी बात को नहीं करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें और अपने दोस्तों को सेंड करें जो प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनको मेरी वीडियो ज़रूर शेयर किया करें ताकि उनको अंदाज़ा हो जाए। अब देखें ना, मैंने लास्ट टाइम ये बताया था कि कॉर्नर प्लॉट्स लेने हैं आपने, तो आपने उसमें टेन परसेंट ज़्यादा चार्जेस देने होते हैं। लाजमी बात है, जो बंदा कॉर्नर प्लॉट लेगा, जो इंसान भी लेगा, उसको बाद में बेनिफिट भी ज़्यादा होगा। फेसिंग पार्क जो लेगा उसको बाद में बेनिफिट भी ज़्यादा होगा। टेन परसेंट एक्स्ट्रा चार्जेस ले रहे हैं तो लाजमी सी बात है कि वो ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसे भी लेंगे। तो
स्टार्ट।
मतलब बताने का ये है कि अगर आपको कॉर्नर प्लॉट का बताया जा रहा है, अगर आपको फेसिंग पार्क का बताया जा रहा है, अगर आपको हंड्रेड फीट रोड पे प्लॉट लेने का बताया जा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपको इसका बेनिफिट भी बाद में ज़्यादा होगा। ये नहीं कि आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा उन्होंने चार्ज कर लिए हैं तो उसका आपको फ़ायदा ही कोई नहीं होगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप लोगों को फ़ायदा होगा उसका, जब आप उसको कुछ अरसे बाद सेल करेंगे या अपना घर बनाना चाहते होंगे, घर बना के सेल करना चाहते होंगे, तो आपको उसका बेनिफिट ज़रूर होगा उसका। तो आज मज़ीद गुफ्तगू को आगे लेकर चलते हैं, तो मैं आपको बाकी तीन कलर्स के बारे में बताता हूँ। लास्ट टाइम हमने ऊपर वाले तीन कलर पढ़े थे, इस वीडियो में हम तीन colour green park, dark yellow mosque और रेड कमर्शियल पढ़ेंगे। पार्क आपको पता है हर सोसाइटी हर जगह पे बनाए जाते हैं, क्योंकि पार्क की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। और फेसिंग पार्क में जो प्लॉट्स होते हैं, मैं आपको कोई पार्क दिखाता हूँ। ये देखिए, जी का प्लॉट, जी ब्लॉक का प्लॉट है, ये पार्क है, सॉरी, ये डी ब्लॉक का देखें ज़रा, मेरा कैमरा दिखाया आपको, ये पार्क है। आपको बी ब्लॉक का ये पार्क दिखाते हैं, ये पार्क है, ये एक पार्क है, ये छोटा एक पार्क है, ये सी ब्लॉक का पार्क है। अच्छा मैं आपको ये बताऊँ, ये बी ब्लॉक पे ज़रा फोकस कीजिएगा। बी ब्लॉक पे जो पार्क है, इसमें आप देखें कि इसके सामने घर की वैल्यू ज़्यादा क्यों है? इसलिए कि बच्चे हर घर में मौजूद होते हैं तकरीबन, तो वो इसके टेन परसेंट एक्स्ट्रा चार्जेस इसलिए लेते हैं क्योंकि घर से निकले आप आराम से पार्क में जाकर बैठ सकते हैं, सुबह जाके वॉक कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, वर्जिश कर सकते हैं और फैमिली के साथ वहाँ पे आप सैर तफरी कर सकते हैं। तो ये आसान हो जाता है। देखिए ना, अब एक शख्स ने ये यहाँ से आना है, उसको यहाँ आने तक तकरीबन पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा लग जाएगा यहाँ से आते। अब यहाँ से सामने से जो सामने वाला घर होगा वहाँ से तो फ़ौरन बंदा आ जाएगा यहाँ पे। तो इसलिए इसके चार्जेस ज़्यादा रखे जाते हैं और बच्चे भी आराम से सामने खेल सकते हैं, क्योंकि टाउन्स में जो है वो सिक्योरिटी ज़्यादा होती है, तो लोग अक्सर जो है ना वो बच्चे अकेले भी आके वहाँ पे खेल लेते हैं। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं, दूसरे कलर की तरफ। ये है yellow colour, dark yellow mosque. अब आपको पता है मुस्लिम होने की हैसियत से हर टाउन हर ब्लॉक में तकरीबन एक मस्जिद लाजमी बनाते हैं। तो हम इसके बारे में अब देखते हैं कि मॉस्क किस जगह पे है। ज़रा मेरा कैमरा अगर क्लोज करे तो मैं आपको मॉस्क दिखाऊं। ये एक मॉस्क है डार्क येलो कलर में, ठीक है ना। ये आप देख रहे हैं, ये लिखा हुआ है 11.17 के, मतलब ये 11 कनाल से ज़्यादा की बड़ी मस्जिद है, ठीक है ना। अक्सर औकात टाउन्स पता है क्या करते हैं टाउन्स, मैं आपको एक चीज़ और भी दिखाना चाहता हूँ, मैं अभी यहीं पे कहीं ना कहीं मिल जाएगी। ये दिखाएं ज़रा जे ब्लॉक का, ये प्लीज़ मेरा कैमरा इसको ज़रा अगर फोकस कर दे करीब करके जी। ये पार्क भी है और इसके साथ मॉस्क भी है। ये इसलिए किया जाता है ताकि आप आराम से नमाज़ पढ़ के पार्क में आ जाएं, या ईदगाह आपकी ये बन जाती है और आराम से आप जो है वो नमाज़ पढ़ के पार्क में आ जाते हैं। बच्चों के साथ आप आएँ, तफरीह करें, अजान हुई नमाज़ के लिए आप पार्क में मस्जिद में चले गए पार्क के साथ ही। तो इसलिए कोशिश ये की जाती है कि पार्क के साथ ही मस्जिद बन जाए, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये होता है। ये एक और दिखाइए मॉस्क, डार्क येलो कलर, ये मॉस्क ये बिल्कुल प्लॉट्स के सामने है और ये कौन सा कलर है, स्काई ब्लू, यानी कि टेन मरला के प्लॉट्स के साथ मस्जिद है। यहाँ भी आप ज़रा गौर करें, एक कनाल के साथ मस्जिद आपको नज़र आ रही है। तीसरा आ जाए अगर आप तीसरे कलर में, तो ये रेड कलर है, ये कमर्शियल्स के लिए है। कमर्शियल्स आपको पता है महंगे होते हैं, जिस टाउन में भी चले जाएंगे। ये दिखाएं ज़रा मेरा मेरा कैमरा अगर आपको फोकस करके, ये कमर्शियल्स है, यानी कि हर जगह पे हर ब्लॉक में कमर्शियल्स लाजमी होंगे। कमर्शियल्स के रेट ज़्यादा होते हैं और यहाँ पे ताकि ये आसानी के साथ ये एरिया सारा, यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें दूसरी चीज़ें होंगी, तो ये आसानी के साथ कवर हो जाता है। मज़ीद दिखाएँ, ये मॉस्क के पास ही कमर्शियल्स हैं, ये कमर्शियल्स हैं, ताकि ये सारा एरिया आपका, ज़्यादा प्लॉट्स नहीं होते कमर्शियल में, लेकिन इनकी वैल्यू, इनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो ये सारे एरिया को कवर करें। ये एरिया यहाँ से सारा कवर हो रहा है कमर्शियल्स का, ये सी ब्लॉक का एरिया यहाँ से कवर हो रहा है। यानी कि आप अगर पूरा कै, मेरा कैमरा दिखाए पूरा, नक्शा तो ये देखें, ये रेड कलर्स हैं, ये रेड कलर्स हैं, ये कमर्शियल के लिए हैं सारे, ताकि हर ब्लॉक में हर जगह पे आपको कमर्शियल मिलेगा। आज मेरा ख्याल है कि आप लोगों ने नक्शे को बहुत हद तक समझ लिया होगा। मुझसे कोई सवाल करना चाहें तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, इनबॉक्स कर सकते हैं, आपको मैं इंशाल्लाह हर सवाल का जवाब दिया करूँगा। बहुत शुक्रिया, thank you so much.